बहुत सारे लोग यह पूछते हैं कि भाई Dream11 में हमारा PAN card और जो हमारा bank account है उसका verification Kyon Hota Hai और क्या यह ज़रूरी है कि नहीं है। क्या है देखिए, छोटन छोटन बच्चन सब खेल रहे हैं Dream11, जो कि नहीं खेलना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। जब भी आप खेल रहे हो तो अपना होश और हवास में खेलिए, क्योंकि इसमें पैसा भी इन्वॉल्व होता है। पेड कॉन्टेस्ट में आपका पैसा पूरा का पूरा जो है ना आपका ख़त्म हो सकता है। इसमें क्वेश्चन आपका यही आता है बार बार कि PAN card और Bank verification क्या ज़रूरी है। तो इसका एक ही लाइन में आंसर हो जाएगा कि बिल्कुल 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 ज़रूरी है आपका PAN card और Bank verification, ताकि गलती से भी जो है आपका कोई पैसा फंसा ना रह जाए और आपके साथ कोई भी fraud ना हो। क्या है कि Dream11 में जो bank account verify करते हो आप, उसी अकाउंट में आपका पैसा Dream11 भेजता है, इसीलिए पहले से ही verification हो जाता है। गलती से भी आपके साथ कोई तरह का मनी fraud ना हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है। और जहाँ तक PAN card का बात है, PAN card इसलिए ज़रूरी है क्योंकि समय पर आपका TDS Certificate जारी हो सके आपके PAN card के नंबर पर, ताकि आपको बाद में रिटर्न वगैरह भरने में कोई दिक्कत ना हो। क्या है कि जब आप यहाँ से पैसा जीतते हो तो उस पर आपको टैक्स भी लगता है, और जहाँ भी टैक्स का बात आता है वहाँ PAN card सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसलिए PAN card और Bank verification बहुत ज़रूरी है। बहुत ही सावधानी से इस चीज़ को खेलिए क्योंकि इसमें आपका पैसा इन्वॉल्व है। अगर आप पेड कॉन्टेस्ट खेल रहे हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जीतो, आपका पूरा का पूरा पैसा बर्बाद हो सकता है। इसलिए ये सिर्फ मेरा एक ही वीडियो के लिए नहीं है, जितने भी Dream11 रिलेटेड मैं कंटेंट बना रहा हूँ सबके लिए एक चेतावनी मैं दे रहा हूँ। ये फैंटेसी स्पोर्ट्स है, अगर इसमें पैसा आप इन्वॉल्व कर रहे हो तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप जीतोगे, आप हार भी सकते हो और आपका पूरा का पूरा पैसा बर्बाद हो सकता है, समझे। इस चीज़ को आप याद रखिए, एक चेतावनी को याद रखिएगा। फिर से मैं रिपीट कर दूं, Dream11 में PAN card और पैन का PAN card और Bank verification इसलिए ज़रूरी है ताकि आपका पैसा आपके bank account में जा सके। जब भी आप विड्रॉ करोगे winning amount तो आपके bank account में ही जाएगा और आपका TDS Certificate समय पर जारी हो सके, इसके लिए आपका PAN card भी बहुत ही ज़रूरी है verify होना, ठीक है। और कोई क्वेश्चन हुई तो कमेंट करिए जा। और अगर आपको Dream11 में ज्वाइन करना है तो रेफरल कोड और रेफरल लिंक दिया है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप उसको फॉलो कर सकते हो। चलो चलो तो नहीं, धन्यवाद, जय हिंद।